हाई एबरीवन भार्ती तड़काव यंजन में आप सभी का स्वागत है आज हम सरसो के साग को बनाने वाले हैं तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनेगी यहाँ पे हमने आधा केजी के लगभग सरसो के साग को धूल करके अच्छे से ले लिया है और आधा केजी के लगभग य दोस्तों है क्योंकि ठोड़ा सागом होती है कि यहां पर हमने लिए देखिये काट लिया है अब इसको एक बतन में अलग रख लेंगे यहां पर हमने रख लिया है अब यहा पर पाल attent को भी हम उसी तरीके से काट लेंगे जैसे सरसो के साग को काटा था सरदिया सुरूप हो गई हैं थोड़ा सा पालग का साग खाने का मजा ही कुछ और होता है दोस्तों इसलिए थोड़ा सा आसान तरीके से हम यहां पर आज बनाने वाली है तो यहां पर हमने देखिए काट लिया है सर्सो के साग को पालग को भी काट लिया है अब चलत को भी यहां पर डाल लेंगे हम कोट करके डालेंगे आप हड़े भी डाल सकते हैं और आधा इंच हमने अधरक को क्रॉस करके डाल दिया है और दो हरी मिर्ची को कट करके डाल दिया है और यहां आधा गिलास के करीब हमने यहां पर पानी डाला है और डाल करके ढखकन लगा अब पोटाइटो मैसर से हम इसको मैस कर लेंगे अच्छे से क्योंकि इसका लुक और बढ़ जाएगा ऐसे और यहां पर मेरा वीडियो थोड़ा से इसकीप हो गया था दोस्तों इसलिए हम नहीं दिखा पाए हैं यहां पर हमने दो चम्मच मक्य के आटे को पानी में घोल करक इसको डालने से इसका और भी स्वाद बढ़ जाता है और देखने में लुग भी अच्छा लगता है और इसको फिर कटाइटो मैसर से हमने मैस कर दिया देखिए कितना बढ़िया देखने में हमारा साग लग रहा है और बन के तयार भी हो गया है अब चलिए हम तड़के की प्याज को डाल दिया है अब यहां पर तीन चार लॉसुन के कलियों को कूट करके डाल दिया है दो हरी मिर्च को हमने कट करके डाल दिया है और थोड़ी से अधरक को डाल दिया है दोस्तों अब इसको थोड़ा सब भूल लेंगे अब इस पर हमने तीन चार पिंच के करीब हींग को डाल दिया है क्योंकि हींग स्वाद और बढ़ा देता है साग का और आधा चम्मेज के पर हुने रेट के लिप आडर को डाल दिया है खाने में स्वाद और बढ़ जाता है इस सबसे अब इसको भूल लेंगे, यह हमारा हो गया, देखिए अब इसमें हम साग में इसको मिला देंगे, तड़के को, मिला करके हम इसको चला देंगे, देखिए साग हमारा कितना बढ़ियां देखने में लग रहा है दोस्तों, आप लोग जरूर ट्राइक करिएगा एक बार, और क कि अबने निकाल लिया है इस पर थोड़ा साथ गार्नी से रूप में बटर को डाल देते हैं और